नाम अलेकुम, वेलकम टू मैं जेनल, केमेस्ट्री एटा उनलाइन आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्विलिटी और सॉल्विलिटी प्रोडेक्ट की रिलेशन की दर्मियन उनका शोर्ट ट्रिक्स एक नहें वाले हैं चलो देखो बेटा, ताकि इन पर हम एजा के आने वाले जो क्वेशन है या इसकी जो प्रिविस क्वेशन है, इनको हम बहुत असानी से सॉल्व कर सके तो देखो, पहला टम है सॉल्विलिटी तो सॉल्विलिटी बोलते हैं कि लिए माउंट अब सलूट इन ग्राम required to saturate 100 gram of solvent at a particular temperature आपके पास क्या है, कि 100 gram आपके पास क्या हो, एक solvent हो इस 100 gram solvent को आप लोगोंने saturate कर देना है इसकी saturation के लिए सलूट का कितना मिधदार चाहिए, वो भी किसमे, ग्रामों में तो इन्ही को क्या मूलते है, बेटा, solubility और दूसरा टम जो हो solubility product है तो solubility product mostly उस salt के लिए लिए जाती है जो कि हमारे पास क्या हो that is sparingly soluble salt तो sparingly soluble salt उन salt को बोलते है जो कि पाने में completely dissolve नहीं होते या dissolve होती है पर बहुत ही कम जैसे कि पॉरी जापल में AG cell लिखते हूं तो AG cell को पानी में घरम dissolve कर ले यह क्या देगा बैटा यह देगा silver आइंट और chloride आएंट अब क्या करना है कि इनका आप लोग उने saturated solution त्यार कर देना है वो तो बहुत जल्दी मिल जाएगा क्योंकि because these salt are very least soluble अब इनका हम लोगोंने केस पी लिखता है तो केस पी क्या बोलते हैं तो यह हो गया हमारे पास बैटा molar concentration किस की एक silver आइन की दूसरा chloride आइन की इसका क्या लेना है product और यह किस में बैटा यह saturated solution में जितने आइन बने हैं उनकी molar concentration का product ले लिजिए इसी को क्या बोलते है बैटा solubility product तो product of molar concentration of iron in a saturated solution इस रेस तू appropriate power अब देखो बैटा कि इस solubility and solubility product की relation कि दरिम्याल मलब इनको जो सीखते है तो एक case भी अगर हम लोगों लिए निकालना है तो is equal to x की power x y की power y और यहाँ पर क्या हो जाएगा बैटा s s x plus y अब इसको समझे कि हम इसको कैसे apply कर ले पहला question हम लोग मैंने general question ले रखा है कि silver carbonate की solubility आप लोग determine कर लेजिए तो देखो बैटा सबसे पहला काम यह है कि आपको जो भी salt दी जाए उनको आप लोग पहले dissolve कर लो उसको ionize कर लो यह हम लोग को two more silver आइन देगा और एक मोल हम लोग को carbonate आइन देखा CO3-2 अब देखो बैटा यहां पर हम इसको किस तरह कर से solve कर ले तो अगर केस पी निकाल लाए तो केस पी के लिए क्या कर ले बैटा इसका जो stoichiometric coefficient है इनको लिख दो यही इसका power लिख दो एक की power इसका मतलब क्या है कि जो stoichiometric coefficient है वह लिखतो और इसकी power में भी यह लिखतो अब कर्बोनेट कितना है बैटा वन तो इसका stoichiometric coefficient है वन तो वन का power वन ही लिखतो और एस लिखतो जितनी stoichiometric coefficient है उसको जमा कर दो 2 प्लस 1 तो क्या हो जागा बैटा के sp is equal to यह 4 और 1 की power 1 1 और s क्या जागा बैटा अब solubility आप लोग नहीं निकालना है तो क्या कर दें बैटा दूनों को 4 पर divide कर दिजे तो यह divide कर दिया और क्या कर दें बैटा इस q को खतम करना है तो हम लोग ने दूनों तरफ क्या लेना बैटा cube root तो देखो यहाँ पर भी आप cube root ले लिजे और यहाँ पर भी cube root ले लिजे तो यह खतम तो solubility is equal to cube root ksp upon 4 तो इस इस दे correct relationship तो तो पर देखो प्रेकर आइंसर इस option c इस तरह जी जो भी question आएगे आप उनको solve कर लो अब हमारे पास question number second में क्या पूचा है उनको देख दीजे question second में यह पूचा है कि excess of barium sulfate अगर हम dissolve कर ले पेवर water में solubility product इतनी है तो barium ion की concentration बताओ तो वही ज़र फुराना तरह का कि barium sulfate को ले लिजे उसको पाने में रिजूल कर लो यह हमें देगा barium ion और एक देगा हम लोगो बेटा sulfate ion केस पी का relation निका लिए बेटा इसका stichometric option one इसका one तो क्या कर दो बेटा one की पावर one product इसका one की पावर one और solubility में क्या कर दे दूनों stichometric option को जमा कर दो तो केस पी is equal to s2 हो जाएगा अभी जो s square को खतम करने के लिए क्या लिए रूट इसका भी रूट ले लिजे यहां से खतम तो केस पी की value आप लोगो लग यहां पर रख दो और इसका रूट ले लिजे तो केस पी one multiply 10 power minus 10 दिया है इसका रूट मतलब तीक इसका आदा ले लिजे तो s is equal to beta क्या हो जाएगा हमारे पास हो जाएगा 10 की power minus 5 तो यह क्या हो गया इस आर दा कंसेंटेशन अब वर्ड बेरियम आयन तो कि दोनों कि स्टाइकोमेटिक कोबिशन बराबर थे तो रेकारे कांसर इस ऑप्शन सी अब तीसरा कोईशन क्या रहा है उनको देखती जे बेटा तीसरा कोईशन आपको बता रहा है कि हम लोगों ने सिल्वर क्रोमेट ले दिया एकस और उनको हम लोगों ने डिस्टल वाटर में डिजॉल किया इतनी है तो इसकी सॉल्विलिटी प्रोड़क क्या है तो देख लो अगर हम लोग एजी टू सीर ओफूर को ले ले इनको पाने में डिजॉल कर ले तो यह हम लोगो क्या देगा बैठा टू मोल सिल ले लेते हैं और फिर एकस्प्रेशन में इसको क्या करते हैं उनका स्क्वेर ले लेते हैं पर याद रहे यह बाल कि जो स्टाइकोमेट्रिक अपिशन आपको आगे दे रखा है पहले इस वेल्यू को उन ही नंबर से मटिपिकेशन कर देना मटिप्लाइ कर देना यहां पर इसकी स्टाइकोमेट्रिक ओफिशन वन है तो जरूरत नहीं है तो 1.3 x 10-4 molar अब देखो बिटा इनका एकस्प्रेशन लिख दीजिए तो हमें तो केस्पी का एकस्प्रेशन आता है क्या कि तो प्रोड़क्त आप मोलर कंस्प्रेशन अपाइन इन सिचुरेटी सिलूशन औ मैंने यहां लिकवा दिया यह CRO4- और यह AG प्लस कितना है इसका फ्रोड़क्त लिजिए और यह सिल्वर कितना मोल है बेटा टू मोल यह वन मोल तो देखो बेटा अब वेल्यू तो आपको पता है AG की वेल्यू क्या है पहले इसको मोटिप्लाइ कर दिजिए तो इसको अगर मैं मोटिप्लाइ कर दूंगा तो क्या हो जाएगा बेटा 2 3 दा 600 और 2 1 दा 2 2.6 multiply 10 power minus 4 power square और यह की value क्या है 1.3 multiply 10 power minus 4 तो these are the correct expression तो correct expression क्या होगा 2.6 10 power minus 4 power square और 1.3 multiply 10 power minus 4 तो correct answer is option C तो मतलब सारी बच्चों को मैं request करता हूँ कि आप लोग को जब भी solubility product का question दी जाता है मतलब आप लोग को solubility दे रखा है और आपको बोती है कि इसका correct expression मतलब केस भी निकाले तो दिहान रहे इस बात की कि जो आइंज आप लोगों ने मतलब यहाँ पर बना के रखे है वो इसकी आगे stichometric coefficient को देखो पहले उनके साथ multiply करो और बात में expression में जो square लेना है वो तो पार्मोले कापना है उनको तो भी लेना चाहिए उमीद है आप लोग को वीडियो अच्छे लगए होगी thank you for watching my video अल्दा हापिस